Hello दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं SSC CGL के gk और gs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो प्रीवियस ईयर के सवाल जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोस्तों इंपॉर्टेंट है, जो ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं। कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी हम लोग यहाँ पर करेंगे। तो दोस्तों करते हैं इसकी शुरुआत और सभी लोगों को भर भर के यहाँ पे गुड आफ्टरनून। तो जल्दी जल्दी से सभी लोग क्या करेंगे, शेयर कर देंगे सो that कि सभी लोग यहाँ पे जुड़ सके और हमको स्टार्ट कर सके, ठीक है। यस, रीमा, राजलक्ष्मी, सम्राट, विशाल, सभी लोगों को गुड आफ्टरनून। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ और हम लोग बढ़ेंगे यहाँ पे दोस्तों अगली स्लाइड पे। दोस्तों परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन ये फैले हुए उनके पंख बोलते हैं, ठीक है। परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन ये उनके फैले हुए पंख बोलते हैं। वो लोग रहते हैं खामोश अक्सर जिनके ज़माने में हुनर बोलते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, कभी भी आप देखिए टॉपर्स जो होते हैं, ठीक है, जो दोस्तों परिश्रम करते हैं, वो ज़्यादा बोलते नहीं हैं, वो बहुत कम बोलते हैं, क्योंकि उनको पता है कि उनका रिजल्ट जो है वो दोस्तों सब कुछ बता देगा। और दोस्तों इसलिए वो यहाँ पे कम बोलते हैं और मेहनत ज़्यादा करते हैं। इसलिए हमें क्या करना है, फाइट करना है। जो भी आपने मंजिल चुनी है, हमें किसी को अपने खुद मुंह से नहीं बताना है, हमें दोस्तों उस पर सक्सेस पानी है। जो भी हमने सपने देखे हैं वो दोस्तों रिजल्ट जो है वो ऑलरेडी सबको बता देगा, ठीक है। और ये डेली क्लास होती है, आप मेरे साथ डेली जुड़ सकते हो मंडे टू फ्राइडे, ठीक है, दोपहर को दो बजे से तीन बजे, जहां पर हम लोग करते हैं gk gs for SSC CGL, ठीक है। चले इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बढ़ेंगे सभी दोस्तों। उससे पहले सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब आपसे पूछ रहे हैं आर यू गाइस रेडी, अगर रेडी है तो हम लोग यस यस टाइप करेंगे और फिर बढ़ेंगे पहले क्वेश्चन के साथ। तो यस यस यस, तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया which of the following statement true about the Indus Valley civilization. दोस्तों इंडस वैली सिविलाइजेशन के रिगार्डिंग आपको कुछ कथन दिए गए हैं, उसमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है। The Indus people were the first to produce cotton, they stored food grains in wooden boxes. Indus Valley civilization covered parts of Punjab, Sindh, Balochistan, Gujarat, Rajasthan and West Bengal. The Indus people domestically dogs and cats in a large scale. जल्दी से बताइए यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से सभी लोग बताएंगे। ऑप्शन नंबर सी के साथ जा रहे हैं, इनमें से कौन सा सही है ये आपको बताना है दोस्तों। सी ऑप्शन कह रहे हैं दोस्तों, एक बात बताइए सी कैसे हो सकता है? करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर वन होगा। एक बात बताइए, Indus valley civilization West Bengal को कहाँ ही कवर कर रहा था? यहाँ पे कह रहा है कि वेस्ट बंगाल को भी कवर करता है, वेस्ट बंगाल को कवर कर रहा था? नहीं कर रहा था, तो गलत हो जाएगा ना ये कथन, तो गलत हो जाएगा। They stored food grains in a wooden box, ये भी गलत है। ग्रेनरीज बनी हुई थी, ठीक है, वहां पर फूड स्टोर किए जाते थे, और यहाँ पे दोस्तों ये भी गलत है। तो मतलब ऑप्शन नंबर वन करेक्ट है, ये याद रखिएगा, ठीक है। अच्छा, इंडस सिविलाइजेशन मैंने आपको बताया था, इंडस सिविलाइजेशन जो है ये वर्ड किसके द्वारा टर्म दिया गया था, ये टर्म किसके द्वारा कॉइन किया गया था? तो जॉन मार्शल के द्वारा किया गया था।
अच्छा, अभी दोस्तों सवाल ये उठता है कि आखिर इंडस वैली सिविलाइजेशन फैला कहाँ हुआ तक, ठीक है। तो देखिए ये है नॉर्थ डायरेक्शन, ये है साउथ डायरेक्शन, ये है ईस्ट और ये है वेस्ट। अगर नॉर्थ में देखें तो जम्मू कश्मीर तक फैला हुआ था। कहाँ तक? जम्मू कश्मीर में। जम्मू कश्मीर में कहाँ तक? मांडा तक। कहाँ तक? मांडा तक, ठीक है। ईस्ट में देखें तो यूपी तक फैला हुआ था, भारत में उत्तर प्रदेश तक, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कहाँ तक? आलमगीरपुर तक। कहाँ तक? आलमगीरपुर, ठीक है। तो वेस्ट बंगाल तक तो हम गए ही नहीं थे, तो इसलिए कथन गलत था, ठीक है। ऑप्शन नंबर अगर सॉरी यहाँ पे अगर साउथ की बात करते हैं, साउथ में महाराष्ट्र के तक, ठीक है। महाराष्ट्र में कहाँ तक? दैमाबाद। कहाँ तक? दैमाबाद तक, ये याद रखिएगा। और वेस्ट में सुतकेंदौर तक। कहाँ तक? सुतकेंदौर तक, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे कृष्णा, सम्राट, मीनू। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। A two-day conference on smart village panchayat empowering rural communities leaving no, uh, no one behind was organized in which city from 15 September 2022? 15 सितंबर 2022 से किस शहर में smart village panchayat empowering rural communities leaving no one behind पर दो दिवसीय सम्मेलन कहां आयोजित किया गया? चेन्नई, आगरा, सूरत और लखनऊ। कहां पे किया गया था? लखनऊ। लखनऊ कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? लखनऊ हो जाएगा। लखनऊ किसकी कैपिटल सिटी है? तो ये कैपिटल सिटी है किसकी? यूपी की, ठीक है। लखनऊ कौन से नदी के किनारे है? तो गोमती नदी के किनारे है। किस नदी किनारे है? गोमती नदी के किनारे है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अभी हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे पंचायत की। पंचायत यहाँ पे दोस्तों अगर हम बात करें तो हर साल पंचायती डे मनाई जाती है 24 अप्रैल को। कब मनाई जाती है? 24 अप्रैल को। क्यों मनाई जाती है 24 अप्रैल को? क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरासी को दोस्तों इसको ऑफिशियली विद इफेक्ट मतलब लागू कर दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। इसलिए 24 अप्रैल को पंचायती राज डे मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। किस भाग में मौजूद है? तो भाग 9 याद रखिएगा, ठीक है। किस अनुच्छेद में मौजूद है? तो दो सौ तिरालीस से लेके दो सौ तिरालीस ओ तक मौजूद है। स्केड्यूल अगर आपसे पूछेगा अनुसूची कि कौन से अनुसूची में मौजूद है, तो 11वीं अनुसूची में मौजूद है। इसमें कितने सब्जेक्ट हैं? तो 29 सब्जेक्ट हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। कितने? 29 सब्जेक्ट हैं। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं किस संशोधन के तहत आया था, अमेंडमेंट अगर आपसे पूछ लेगा तो अमेंडमेंट आंसर क्या हो जाएगा? Seventy third constitutional amendment act 1992 correct answer होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। वेरी गुड, यहाँ पे हिमांशु, मयूरी, इंद्रपाल, बहुत ही बढ़िया, सरिता। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। Which of the following article of the Indian Constitution deal with the abolition of title? भारतीय संविधान में जो है निम्नलिखित अनुच्छेदों से कौन सा उपाधियों के उन्मूलन से संबंधित है? आर्टिकल 25 है, आर्टिकल 18 है, आर्टिकल 14 है और आर्टिकल 30 है। जल्दी से बताइए।
18 18 18, बहुत ही बढ़िया, आर्टिकल 18 करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि आर्टिकल 25 तो किससे है? ये तो धर्म से रिलेटेड है, रिलीजन से रिलेटेड है, ठीक है, ये याद रखिएगा। फिर आर्टिकल 14 किससे है? राइट टू इक्वालिटी से है, समानता की बात करता है। किसकी बात करता है? राइट टू इक्वालिटी, ठीक है, ये याद रखिएगा। अच्छा, आर्टिकल 30 किससे रिलेटेड है? ये एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से रिलेटेड है। किससे है? एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ माइनॉरिटीज, ठीक है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ माइनॉरिटीज, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर 2, आर्टिकल 18, ठीक है। आपके एग्जाम में दोस्तों अभी आर्टिकल 17 भी पूछा गया था, ठीक है। आर्टिकल 17 किससे है दोस्तों? अनटचेबिलिटी, ठीक है, प्रोहिबिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, मतलब छुआछूत को दूर करना है, ये इसकी बात कही गई है, अनटचेबिलिटी। आर्टिकल 16 की अगर हम बात करें, 16 में क्या है? इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात की गई है। किसकी? इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात की गई है, ठीक है। अगर आर्टिकल 19 पूछ लेगा, 19 किससे है? राइट टू फ्रीडम, किससे है दोस्तों? राइट टू फ्रीडम, वहां पर आपको आजादी दी गई है। कितनी आजादियां दी गई हैं? 6 आजादी दी गई हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Colonial power that came to India given below. आपको दोस्तों बताना है कि कौन सी कॉलोनियल पावर जो है पहले आई और कौन सी बाद में आई, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में जमाना है। डेनिश, पोर्तुगीज, डच, इंग्लिश और फ्रेंच। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, एलिमिनेशन लगाइएगा दोस्तों, जल्दी सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। एलिमिनेशन लगाना है सभी लोगों को। यहां पे बताइए, कई लोग कह रहे हैं सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चले जितने लोग यहां पर कह रहे हैं sir D option, D option, उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। सबसे पहले देखिए पोर्तुगीज आए थे, आपको याद होगा 1498 में ही पोर्तुगीज आ गए थे, ठीक है, वास्को डिगामा। लेकिन वास्को डिगामा वापस गया और फिर लौट कर आया कब? 1503 में लौट कर आया था, ठीक है। बी ऑप्शन, मतलब बी सबसे पहले होना चाहिए और बी जो है स्टार्टिंग में किसमें है? सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में है, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बात करें, चलिए आगे। अच्छा, डच कब आए थे? डच आए थे 1595 में। कब आए थे? 1595 में डच आए थे, ये भी याद रखिएगा। चलिए, और इंग्लिश कब आए थे? 1599 में। इंग्लिश कब आए? 1599 में, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। अ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, यहाँ पे जो भी ssc की तैयारी करें आपको अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि testbook लेकर आया सुपर कोचिंग, जहां पे दोस्तों आपको मिलते हैं 40 से ज्यादा कोर्सेज बाय बेस्ट टीचर, 1500 से ज्यादा आपको लाइव क्लासेस जहां पर आप रिवीजन कर सकते हो, 20 से ज्यादा स्टडी नोट जहां पे आप रिवीजन कर लेंगे, और 3000 मॉक टेस्ट जिसपे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोर्स को अवेल करते वक्त आप मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हो Gaurav M, G A U R A V M, जहां पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। कैसे अवेल करना है मैं आपको आखिरी में क्लास के बता दूंगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Identify the incorrect statement about the Government of India Act 1919। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1919 के बारे में गलत कथन कौन सा है पहचानिए। The Government of India Act 1919 came into force in 1921। ठीक है, this act is also known as Morley Minto reform. ठीक है, Montek was the secretary of state for India and the Lord Chelmsford was the viceroy of India. This act separate the central and the provincial subject. जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर होना चाहिए बी बी बी, तो करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ये कथन गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि दोस्तों इसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म नहीं कहते थे, मॉन्टेग चेम्सफोर्ड कहते थे। क्या कहते थे? मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म कहा जाता था, इसलिए ये गलत है। ठीक है, मॉन्टेग जो थे ये एसओएस थे, एसओएस मतलब सेक्रेटरी ऑफ स्टेट थे। ठीक है, और चेम्सफोर्ड जो थे ये वाइसरॉय थे। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाएगा दोस्तों। हालांकि 1919 में ये एक्ट रिफॉर्म आया था, लेकिन इसको पूरी तरीके से लागू कब किया गया था? 1921 में किया गया था, इसलिए पहला कथन जो है ये सही है। मॉन्टेग चेम्सफोर्ड दोस्तों ये भी सही है। और दोस्तों इसकी हेल्प से क्या आई थी? डायरेकी को इंट्रोड्यूस किया गया था। किसको इंट्रोड्यूस किया गया था? डायरेकी को इंट्रोड्यूस किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। या फिर कहा जाएगा एडॉप्ट, तो एडॉप्ट किया गया था इसके तहत। डायरेकी क्या थी दोस्तों? यहाँ पे डिवीजन ऑफ पावर थी, जैसे कि आप देख सकते हो, separate the central and provincial subjected, दोनों को अलग अलग कर दिया, दोनों के अलग अलग पावर को। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए रहा, the famous Bhagat Bhagat movement was led by dash. प्रसिद्ध भगत आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? गोविंद गिरी, गोपाल गोपालिया एंड पुंजा धीरजी और मनख्यलाल वर्मा एंड गोविंद गिरी, या फिर जमनालाल बजाज और विजय सिंह पथिक, या फिर गोविंद गिरी एंड मोतीलाल तेजावत। किसके द्वारा लीड किया गया? सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर वन होगा गोविंद गिरी, गो, गोपालिया एंड पुंजा, यहां पे करेक्ट आंसर होंगे। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following department is not under the Ministry of Home Affair? निम्नलिखित में से कौन सा विभाग जो है गृह मंत्रालय के अधीन नहीं है? ठीक है, Department of Border and Management, Department of Official Language, Department of Jammu and Kashmir Affair या डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन। कौन सा नहीं है जल्दी से बताइए। ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं दोस्तों कि होम अफेयर के अंडर में नहीं रहना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहां पर ऑप्शन नंबर डी डी कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अच्छा, तो अगर इसके डिपार्टमेंट ऑफ जो है डिफेंस प्रोडक्शन इनके अंडर में नहीं है तो किसके अंडर में है ये? डिफेंस मिनिस्टर के अंडर में आता है। किसके अंडर में आता है? डिफेंस मिनिस्टर के अंडर में आता है। और डिफेंस मिनिस्टर अभी कौन है प्रेजेंट में? तो राजनाथ सिंह जी हैं। कौन है? राजनाथ सिंह जी हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, the Buddhist monk who spread Buddhism in Tibet was dash. Tibet में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? क्या वो पद्मसंभवा थे या फिर नागार्जुना थे, आनंद या फिर असंग? कौन थे जल्दी से बताइए यहां पे करेक्ट आंसर।
यहां पर कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? कुछ लोग ए कह रहे हैं, तो यहां पे जितने लोग ए ए कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? पद्म संभवा जो थे ये यहाँ उन्होंने प्रचार किया था कहाँ पे? तिब्बत में, और उनको दोस्तों फैलाने में बहुत ही बड़ा योगदान था तिब्बत में बुद्धिज्म को, ठीक है। बुद्धिज्म की अगर हम बात करते हैं तो गौतम बुद्ध जी यहाँ पे याद आएंगे आपको, और गौतम बुद्ध जी का रियल नेम क्या था? सिद्धार्थ। क्या था दोस्तों? सिद्धार्थ इनका रियल नेम था, ये याद रखिएगा, ये आपसे पूछा जाता है। जिनका जन्म पांच सौ तिरसठ बीसी में हुआ था, कहां पर? लुम्बिनी नेपाल में। कहां पर हुआ था? लुम्बिनी नेपाल में हुआ था। किस पेड़ के नीचे हुआ था? साल ट्री के नीचे हुआ था, साल पेड़ के नीचे हुआ था। किस क्लैन में हुआ था? तो साक्या क्लैन में। किस क्लैन में दोस्तों? साक्या क्लैन में जन्म हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है which of the following dances is the folk dance of Uttar Pradesh. निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जो है उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य है? क्या वो रासलीला है, मयूर डांस है, ख्याल डांस है, या ये सारे के सारे डांस जो है उत्तर प्रदेश के हैं? फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे हैं सर ऑल होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहां पर ऑल ऑल कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑल करेक्ट आंसर होगा। अगर उत्तर प्रदेश की हम बात करते हैं तो यहाँ के फेमस जो डांस है वो कौन कौन सा है? कथक है। लेकिन कथक जो है दोस्तों ये फोक डांस नहीं है, ये क्लासिकल डांस है, शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है, क्लासिकल डांस है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कौन सा है दोस्तों, नौटंकी। नौटंकी बहुत करते हैं यूपी वाले, है ना, नौटंकी, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करें तो कजरी, कौन सी? कजरी, ठीक है। रामलीला, कौन सी? रामलीला। ये सारे के सारे कहाँ के हैं? ये दोस्तों आपको मिलेंगे यूपी के, ठीक है। अभी दोस्तों आपके एग्जाम में पूछा गया था कथक से रिलेटेड, SSC एमटीएस में पूछा गया था सितारा देवी कौन से डांस को परफॉर्म करती हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए था कथक, ठीक है। अगर फ्यूचर में पूछ ले बिरजू महाराज कौन से डांस परफॉर्म करते हैं तो कथक। लच्छू महाराज, लच्छू महाराज कौन सा डांस परफॉर्म करते हैं? कथक, ठीक है। शंभू महाराज, शंभू महाराज कौन करते हैं? कथक करते हैं। दमयंती जोशी, कौन? दमयंती जोशी जो है ये कौन सा डांस परफॉर्म करती हैं? तो ये भी करती हैं दोस्तों कथक डांस परफॉर्म। आपके दोस्तों SSC CGL जो दिसंबर 2022 में हुए थे, 1 दिसंबर से लेकर 13 दिसंबर, उनमें दोस्तों एक सवाल पूछा गया था बिरजू महाराज जो है ये कौन से घराना को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो आपको दोस्तों लखनऊ याद होगा, लेकिन लखनऊ ऑप्शन में नहीं था क्योंकि वहां पे था कालका बिंदादिन घराना, और कालका बिंदादिन घराना जो है ये दोस्तों लखनऊ घराना का ही पार्ट है, तो आपको वहां पे टिक लगाना था कालका बिंदादिन, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए 230 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। India and dash have signed the MOU in a bid to smoothen the movement of the Between the two countries on 22 August 2022। Bharat और डैश ने 22 अगस्त 2022 को दोनों देशों के बीच नाविकों की सुगम जो है आवाजाही के लिए एक समझौते पर ज्ञापन हस्ताक्षर किया है। ओमान, सऊदी अरेबिया, इजिप्ट और ईरान किसके बीच में हुआ जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग ईरान ईरान कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा यहाँ पे? ईरान हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान। क्या है इसकी कैपिटल अगर आपसे पूछ लिया जाए तो तेहरान है, ठीक है, तेहरान। और करेंसी अगर आपसे पूछ ली जाए तो करेंसी याद रखिएगा रियाल। क्या है? रियाल। और अभी आपको याद होगा ईरान जो है दोस्तों न्यूज में है, क्यों? क्योंकि अभी दोस्तों ये मेंबर बन चुका है। किसका बन चुका है जल्दी से बताइए, क्या ये एससीओ का मेंबर बन चुका है या फिर आसियान का मेंबर बन चुका है? सभी लोग कमेंट करके बताइएगा ये किसका मेंबर बना है। अभी हाल ही में करंट अफेयर का ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, होमवर्क लिख लीजिए, ठीक है। जिन लोगों ने क्लास की होगी मॉर्निंग की 6 से 7 वाली वो डेफिनेटली करेक्ट कर देंगे। यहाँ पे देखिए आंसर भी आ गया, लेकिन वो होमवर्क है दोस्तों, मुझे पता है आप लोग को पता है ये आंसर। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the first factory act in India improve labour condition was introduced under the viceroyship of dash. श्रम की स्थितियों में सुधार के लिए भारत में पहला कारखाना अधिनियम जो है डैश के कार्यकाल में प्रस्तावित किया गया था। किसके समय में? Lord Dufferin, Lord Curzon, Lord Ripon और लॉर्ड कैनिंग। किसके समय में किया गया था? यहां पे रिपन कह रहे हैं लेकिन डाउटफुली कह रहे हैं, क्वेश्चन मार्क के साथ आ रहा है। यहां पे रिपन रिपन दोस्तों जितने लोग कह रहे हैं तो डाउटफुली मत कहिए, बिल्कुल करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? लॉर्ड रिपन। और आपको पता है इसका कार्यकाल कब से कब तक था? 1880 से लेके अठारह और इसी के समय में आपको याद होगा ऑफिशियल सेंसस भी स्टार्ट हुआ था, जिसको हम लोग सिंक्रोनस सेंसस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सिंक्रोनस सेंसस भी कहते हैं अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है, ये याद रखिएगा। ऑफिशियल सेंसस किसके समय में? लॉर्ड रिपन के समय में। डफरिन के समय में आपको याद होगा अठारह सौ पचासी में आईएनसी फॉर्म हुआ था। क्या हुआ था? इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हुआ था अठारह सौ पचासी। किसके समय में? डफरिन के समय में। लॉर्ड कर्जन की अगर हम बात करते हैं तो 1905 आपको याद होगा, यहां पे बंगाल पार्टीशन की बात हो रही थी, बंगाल विभाजन की बात हो रही थी, ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Under Article 280 the, of the Constitution, the Finance Commission of India is constituted by dash. ठीक है, संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत भारत के वित्त आयोग का गठन डैश द्वारा किया जाता है। Vice president, high court, supreme court या फिर प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर फोर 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 जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। अच्छा, अब देखिए सवाल ये उठता है कि दो सौ अस्सी में क्या है, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं फाइनेंस कमीशन है, ठीक है, फाइनेंस कमीशन, ठीक है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि बताइए इस फाइनेंस कमीशन का गठन कब हुआ था, तो एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इसका 1951 में, उन्नीस सौ इक्यावन में। और पहले फाइनेंस कमिश्नर, अगर फर्स्ट फाइनेंस कमिश्नर पूछेगा तो फर्स्ट फाइनेंस कमिश्नर कौन थे, तो वो थे केसी नियोगी। कौन थे? केसी नियोगी जो थे ये पहले फाइनेंस कमिश्नर थे। अभी प्रेजेंट में कौन है, तो प्रेजेंट में याद रखिएगा, प्रेजेंट में है एनके सिंह। कौन है? एनके सिंह है। कौन से नंबर के हैं, तो ये पंद्रहवें नंबर के हैं फाइनेंस कमिश्नर, ये याद रखिएगा, ठीक है। इनसे पहले कौन थे, तो वाईवी रेड्डी थे। चौदहवें नंबर पे कौन थे, तो वाईवी रेड्डी थे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछा जा रहा है Bhanu Athaiya won the first Oscar for the for India for which movie, ठीक है। भानु अथैया ने किस फिल्म के लिए जो है भारत के लिए पहला ऑस्कर जीता था? क्या वो Slumdog Millionaire, Silence of the Lambs, Titanic या फिर गांधी के लिए? किसके लिए जीता था इन्होंने? तो कह रहे सर गांधी मूवी के लिए जीता। बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग यहाँ पे गांधी मूवी गांधी मूवी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे की तरफ, बहुत ही बढ़िया। अच्छा, ये कब दिया गया था? 1983 में, ये याद रखिएगा, ठीक है, 1983 में। अच्छा, ऑस्कर की अगर हम बात करते हैं, अभी हाल ही में ऑस्कर 2023 दिए गए थे, ठीक है। ऑस्कर को ही हम लोग एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं, ये याद रखिएगा, ठीक है। ऑस्कर की अगर हम बात करें तो ये इस बार का कौन सा संस्करण था, तो नाइन्टी फिफ्थ एडिशन था, ये भी आपको ध्यान रखना है। बेस्ट पिक्चर, बेस्ट पिक्चर किसको दिया गया है 2023 का? एवरीथिंग एवरीवेयर, क्या दोस्तों? Everything everywhere all at once, क्या ऑल एट वंस, ये इस मूवी को दिया गया है बेस्ट पिक्चर का, ठीक है, ऑल एट वंस, ठीक है। अगर बेस्ट एक्टर पूछेगा तो एक्टर किसे दिया गया है, तो फ्रेशर को दिया गया था, बी फ्रेशर को, तो ये भी याद रखिएगा, बी फ्रेशर को the well के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस किसे दिया गया है, जल्दी से बताइए, बेस्ट एक्ट्रेस मिशेल योह को दिया गया है क्या? मिशेल योह को दिया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अच्छा, ये तो हमने 2023 की बात की है, अगर आपसे 2022 पूछ लेता ऑस्कर तो 2022 का कौन सा था, नाइंटी फोर्थ एडिशन था, ठीक है। बेस्ट पिक्चर वहां पे किसको दिया गया था, कोडा मूवी को, किसको? कोडा मूवी को। और बेस्ट एक्टर किसे दिया गया था, तो विल स्मिथ को दिया गया था। किसको दिया गया था? विल स्मिथ को। और बेस्ट एक्ट्रेस किसको दिया गया था, तो जेसिका चेस्टेन को दिया गया था। किसको? जेसिका चेस्टेन को, ये आपको ध्यान रखना। 2022 और 23 दोनों डिस्कस किया अपन ने। अगले क्वेश्चन पढ़ेंगे, 270 लोग हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 300 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who proposed the concept of partyless democracy in India? Bharat में जो है दल विहीन लोकतंत्र की परिकल्पना किसके किसके द्वारा प्रस्तावित की गई थी? आचार्य विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया और आचार्य नरेंद्र देव। किसके द्वारा किया गया था? यहाँ पे दोस्तों विनोबा भावे, विनोबा भावे कह रहे हैं तो लोग दोस्तों यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गए जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे नहीं होंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? Option number B, Jayaprakash Narayan. अच्छा दोस्तों, अभी हाल ही में 2023 में ही दोस्तों एक पार्टी को जो है नेशनल पार्टी का दर्जा मिला है, राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा मिला है। क्या आपको उस पार्टी का नाम याद है? तो वो है दोस्तों मैंगो मैन, मतलब आम आदमी, ठीक है, यहाँ पे है आप, ठीक है, आम आदमी पार्टी, ये याद रखिएगा, ठीक है। और दोस्तों तीन पार्टियों ने नेशनल पार्टी का दर्जा खो दिया है। कितनी पार्टियों ने? तीन पार्टियों ने। और वो तीन पार्टी कौन कौन सी है? तो है दोस्तों टीएमसी है, तृणमूल कांग्रेस है, उसके अलावा सीपीआई है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, और एक है दोस्तों एनसीपी, ठीक है, नेशनल कांग्रेस पार्टी। इन्होंने दोस्तों क्या है, नेशनल पार्टी का दर्जा खो दिया है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला question, Which of the following is a tributary of the river Ganga? आपसे पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी जो है गंगा नदी की एक सहायक नदी है? क्या वो ब्यास नदी है, गंडक है, तुंगभद्रा है या फिर मानस नदी है? जल्दी जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। ओके चले, जितने लोग ऑप्शन नंबर बी बी कह रहे हैं उनका यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा गंडक जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, गंडक। अगर हम बात करते हैं गंगा नदी की, तो गंगा नदी जो है कहां से निकलती है? गंगोत्री से निकलती है, गौमुख, गौमुख गंगोत्री से निकलती है। और गौमुख गंगोत्री कहां पर है? ये आपको उत्तराखंड में देखने को मिलता है। गंगा को गंगा नदी कहां से कहा जाता है? देवप्रयाग से कहते हैं, ठीक है। देवप्रयाग एक्चुअली एक प्लेस है, कहां पे? उत्तराखंड में, जहां पे दो नदियां आके मिलती हैं। कौन कौन सी? अलकनंदा, ठीक है, अलकनंदा नदी मिलती है किस नदी के साथ? भागीरथी रिवर के साथ। और दोनों दोस्तों प्रयागराज में मिलने के बाद गंगा नदी कहलाती हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। ट्रिक याद रखिए, अलका भागी देव के साथ, अलकनंदा भागीरथी देवप्रयाग, ठीक है, ऐसे याद करेंगे। और गंगा नदी जो है भारत की सबसे बड़ी नदी, लार्जेस्ट रिवर है, ये याद रखिएगा, लार्जेस्ट रिवर, ठीक है। और दोस्तों इसकी लंबाई कितनी है? तो कितनी है दोस्तों? पच्चीस पच्चीस किलोमीटर, ठीक है, 2525 किलोमीटर इसकी लंबाई है। और गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी जो है वो यमुना है। कौन है? यमुना है। और यमुना कहां पर जाके मिलती है इससे? तो याद रखिएगा प्रयागराज में, ठीक है। वैसे तो प्रयाग में आपको देखने को मिलेगा, प्रयाग में संगम है, प्रयागराज के पास ही प्रयाग है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है, तो इसको जाना जाता है पद्मा के नाम से। किस नाम से? पद्मा के नाम से जाना जाता है। चलें आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। After Gwalior campaign in 1232, a commemorative coin was struck to mark the victory, whose name was inscribed on the coin along with the Along with that of Iltutmish, ठीक है। 1232 में ग्वालियर अभियान के बाद विजय की स्मृति के एक स्मरणीय स्मरणीय सिक्का जारी किया गया। इस पर इल्तुतमिश के साथ और किसका जो है नाम यहाँ पे उत्कीर्ण किया गया? तुर्कन खातून का, नसरुद्दीन महमूद का, रुकनुद्दीन फिरोज का और रजिया सुल्तान का। किसका किया गया था? डी ऑप्शन, डी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा, रजिया सुल्तान, ये याद रखेगा। अगर हम बात करते हैं इल्तुतमिश, इल्तुतमिश कौन सी डायनेस्टी का था? तो इल्तुतमिश याद रखेगा ये स्लेव डायनेस्टी का था। किसका था? स्लेव डायनेस्टी का था, ठीक है। स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? तो स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर याद रखिएगा कुतुबुद्दीन ऐबक था। कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक फाउंडर था, ये याद रखिएगा। और दोस्तों ये भी याद रखिएगा स्लेव डायनेस्टी ने 1206 से लेकर 1290 तक राज किया था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1206 से लेकर 1210 तक राज किया था। इसके बाद दोस्तों कुछ समय के लिए इल्तुतमिश के बाद रुकनुद्दीन आया था। कौन आया था? रुकनुद्दीन आया था, जो कि रुकनुद्दीन किसका पुत्र था? इल्तुतमिश का पुत्र था। लेकिन उसके बाद दोस्तों रजिया सुल्तान आ गई, जो कि एकमात्र महिला जिन्होंने दोस्तों दिल्ली पे शासन किया है, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा रजिया सुल्तान 1236 से लेकर 1240 तक राज की थी। और आपके एग्जाम में पूछा गया था कि इसको कब हटा दिया गया था, तो 1240 में, ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल बढ़ते हैं। आ, ठीक है, अगला सवाल आपके लिए ये रहा, ठीक है। ऋषभ जी आपका कमेंट शो हो रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यहां पे क्या बोलना चाह रहे हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who has written the Gulliver's Traveller, ठीक है। गुलिवर्स ट्रैवलर किसने लिखी है? क्या वो एच जी वेल ने लिखी है, जोनाथन स्विफ्ट ने, ओलिवर गोल्डस्मिथ ने या फिर एडवर्ड गिबन ने? जल्दी से बताइए, फटाफट से बताइए। बी ऑप्शन, बी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, जोनाथन स्विफ्ट यहां पे करेक्ट आंसर होंगे। आगे बढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों यहां पे 282 लोग हैं और लाइक इतने कम क्यों? फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Nile river, Nile river was known as the backbone of which country? नील नदी जो है उसको किस देश की रीढ़ के रूप में जाना जाता है? सूडान, इजिप्ट, सऊदी अरेबिया और मोरक्को। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर इजिप्ट होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? यहां पे जितने लोग कह रहे सर होना चाहिए इजिप्ट, इजिप्ट, उनका यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहां पे? इजिप्ट करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर नाइल रिवर की हम बात करें तो नाइल रिवर आपको दो मिलेंगे, ठीक है। एक तो मिलेगा व्हाइट नाइल, क्या मिलेगा? व्हाइट नाइल, और दूसरा मिलेगा ब्लू नाइल। व्हाइट नाइल कहां से निकलता है? लेक विक्टोरिया से। कहां से? लेक विक्टोरिया से निकलती है, ठीक है। और ब्लू नाइल कहां से निकलती है? लेक तना से, ठीक है, तना झील से निकलती है। ये आपको ध्यान रखना है, ये पूछा जाता है आपके एग्जाम में। आप लोगों के एग्जाम में एक बार पूछा गया था दोस्तों, येलो रिवर कहां पर है? येलो रिवर क्या आप मुझे बता सकते हैं किस कंट्री में आपको येलो रिवर देखने को मिलता है? फटाफट से बताइए, येलो रिवर कहां पर देखने को मिलता है, जल्दी से बताएंगे।
हाँ, पीडीएफ मिल जाएगा आप लोगों को, टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अगर आप टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हो तो आप जुड़ जाइए। सिर्फ आपको क्या करना है, at the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ, जस्ट अ मिनट, ये लीजिए चैट पे आपको मैं लिंक प्रोवाइड कर देता हूँ। अगर आप नहीं जुड़े हैं तो उसको जुड़ जाइए, वहां पे आपको सारी पीडीएफ जो है मिल जाती है, ठीक है। मैंने लिंक आपको दोस्तों चैट पे दे दिया, लाइव चैट पे, और ये कमेंट बॉक्स में भी मेंशन हो जाएगा। यहाँ पे चाइना जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा येलो रिवर, चाइना में आपको देखने को मिलती है, ठीक है। अगला question, which of the following is the most important small scale industry in India? निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग है? क्या वो हैंडलूम इंडस्ट्री है, कंप्यूटर चिप्स इंडस्ट्री है, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री है, या फिर जूट इंडस्ट्री है? क्या होगा? ठीक है, यहां पे कह रहे सर होना चाहिए हैंडलूम, हैंडलूम, तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, हैंडलूम होगा, ठीक है। अच्छा दोस्तों एक बात बताइए मुझे, हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? फटाफट से क्या आप मुझे बता पाएंगे हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? नेशनल हैंडलूम डे किस तारीख को मनाया जाता है? फटाफट से एक बार बता दीजिए अगर आपको याद है तो। क्या बात है, एसआर ने सबसे पहले बताया है, फिर सॉलिट्यूड ने बताया है, वेरी गुड सॉलिट्यूड, ठीक है। आ, सर व्हाइट टाइगर बुक किसने लिखी है? एमटीएस के पेपर में आया था। मंजू जी व्हाइट टाइगर तो अरविंद अडिगा ने लिखी है, ये तो अपन ने क्लास में डिस्कस किया था, ठीक है। Seventh August, very good, seventh August याद रखिएगा, सेवंथ अगस्त जो है नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि 7 अगस्त 1905 में स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत हुई थी, याद रखिएगा, स्वदेशी मूवमेंट की शुरुआत 1905 में हुई थी 7 अगस्त को, और इसी दिन को याद रखते हुए 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। चले आगे, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर यह रहा। Birdie, eagle and albatross are terms used in dash. Birdie, eagle, albatross जो है सभी शब्दों का एक प्रयोग किसमें किया जाता है? गोल्फ में, पोलो में, बेसबॉल में और फुटबॉल में। किसमें किया जाता है जल्दी से बताइए। सर ओल्ड आईडी से मैं चैट में था लेकिन आ, बट आपको वो नहीं दिख पाते थे। कोई बात नहीं ऋषभ, अभी आप नए आईडी से आ गए तो आपकी पूरी दिख रही है, ठीक है। यहाँ पे आ, कमेंट दिख रहे हैं आपके। गोल्फ, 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 जी हाँ बिल्कुल गोल्फ करेक्ट आंसर है। और एमटीएस में आपसे क्या पूछा गया था? वॉकर कप किससे संबंधित है? तो वॉकर कप आपको पता है दोस्तों, जब बॉल को आप मार देते हो तो आपको पैदल जाना पड़ेगा, वॉक करके जाना पड़ेगा, या तो आप वो जो गाड़ी रहती है उसको राइड करके जाओ तो राइडर कप, ऐसे याद कर लेंगे, है ना। तो आपसे पूछा जाता है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, Which of the following heritage site has the Dravidian style of architecture? निम्नलिखित धरोहर स्थलों में से किसमें वास्तुकला की द्रविड़ शैली है? क्या ये हम्पी है, एलोरा है, खजुराहो है या फिर कोणार्क है?
दक्षिण में जो मौजूद हो उसको लगा दो, क्योंकि द्रविडियन स्टाइल आपको दक्षिण में ही देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम्पी जो है दोस्तों आपको दक्षिण में देखने को मिलेगा, है ना। चले बाकी दोस्तों एलोरा आपको तो महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ठीक है। खजुराहो जो है आपको एमपी में देखने को मिलेगा, कोणार्क जो है ये उड़ीसा में देखने को मिलेगा, और हम्पी कहां पे मिलेगा ये आप बताएंगे, ठीक है। अगर यूनेस्को की बात हो रही है, किसकी? यूनेस्को की बात हो रही है, जिसका फुल फॉर्म है United Nation Education Scientific and Cultural Organisation, ठीक है, जिसका हेडक्वार्टर जो है पेरिस में है। कहां पे है? पेरिस फ्रांस में है, ये याद रखिएगा। इसको स्थापित किया गया था 1945 में, ठीक है। और भारत में कितने यूनेस्को साइट है अभी प्रेजेंट में 2023 में अगर हम बात करते हैं तो टोटल जो है 40 साइट है। कितनी? 40 साइट है। इससे पहले 38 थी, ठीक है। 2021 में, 2021 में दो साइट को, जैसे कि रमप्पा टेम्पल, कौन सा? रमप्पा टेम्पल और धोलावीरा को दिया गया यूनेस्को का दर्जा। रमप्पा टेम्पल जो है ये तेलंगाना में है। कहाँ पे है? तेलंगाना में है, ठीक है। और धोलावीरा जो है ये गुजरात में है, ठीक है। आपसे दोस्तों अभी एमटीएस में ये पूछा गया था कि रमप्पा जो टेम्पल है ये किस भगवान का मंदिर है, तो लॉर्ड शिवा का मंदिर है। किसका है? शिव भगवान का ये मंदिर है। ये आपके एग्जाम में एमटीएस में पूछा गया है, ठीक है। चलें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। In the category of best performing state in Swachh Survekshan Award 2022, dash has secured the first position followed by the Chhattisgarh and Maharashtra. स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले राज्यों की श्रेणी में डैश ने पहला स्थान हासिल किया है। इसके बाद छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र थे। तेलंगाना, मध्य प्रदेश, सिक्किम और तमिलनाडु। कौन से थे? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश, तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश हो जाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश का जो फेमस सिटी है इंदौर, जिसको आप लोग मिनी बॉम्बे भी कहते हैं। क्या कहते हैं इंदौर को? मिनी बॉम्बे भी कहते हैं। और ये दोस्तों कितनी बार, जल्दी से बताइए, सर्व यहाँ पे स्वच्छता सर्वेक्षण में कौन सी बार ये दोस्तों ये फिर से बन चुका है टॉप नंबर, मतलब नंबर वन पर आ चुका है? क्या वो सिक्स्थ टाइम है क्या? जल्दी से बताइए। वेरी गुड, छठवें बार, छठवीं बार, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, मध्य प्रदेश में ही अभी दोस्तों हाल ही में दो योजनाएं लॉन्च हुई थी, याद रखिएगा। कौन सी? लाडली लक्ष्मी योजना 2.0। देखिए लाडली लक्ष्मी योजना तो पहले ही से लॉन्च हो गई थी, लेकिन इसका अभी दोस्तों दूसरा फेज 2.0 लॉन्च किया गया है। और लाडली बहना योजना, कौन सा? लाडली बहना योजना, ये भी आपको ध्यान रखना है। चले, अब मध्य प्रदेश में अभी आपको पता है दोस्तों 2023 में जो है खेलो इंडिया यूथ गेम हुआ था। क्या हुआ था? खेलो इंडिया यूथ गेम जो है ऑर्गेनाइज हुए थे। और आपके एग्जाम में ये पूछा गया था कि खेलो इंडिया यूथ गेम कितने सिटी में हुआ था मध्य प्रदेश के, ये अभी दोस्तों पूछा गया था सीएचएसएल में। तो ये 8 सिटी में हुआ था। कितने? 8 सिटी में हुआ था, याद रखिएगा। जिसमें नंबर 1 पे कौन था? महाराष्ट्र था। दूसरे नंबर पे कौन आया था? हरियाणा आया था। और तीसरे नंबर पे जो था वो मध्य प्रदेश था, ठीक है, ये याद रखिएगा। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे।
अगला सवाल आपके लिए आपकी स्क्रीन पर यह रहा। When did the Union Territories of Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli become a single union territory? दमन और दीव जो है तथा दादरा और नागर हवेली जो है केंद्र शासित प्रदेश एक ही केंद्र शासित प्रदेश कब बन गए? क्या वो 26 जनवरी 2019 को, 15 अगस्त 2018 को, 26 जनवरी 2020 को और 15 अगस्त 2019 को कब बने? 2019, 2019, लेकिन 2019 तो दोस्तों ऑप्शन में दिए गए हैं, ठीक है, फटाफट से बताइए, दो ऑप्शन में है। तो जनवरी कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों 26 जनवरी 2020 को किया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। कब किया गया था? 26 जनवरी 2020 को। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अच्छा, अभी आपके एग्जाम में दोस्तों एक पूछा गया था क्वेश्चन, शायद आपसे पूछा गया था सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग, सेंसस 2011 के अकॉर्डिंग लिटरेसी रेट जो है सबसे ज्यादा कहाँ की है, किस यूटी की है, ये पूछा गया था। तो लक्षद्वीप आपको आंसर कर देना था, लक्षद्वीप, ठीक है। लक्षद्वीप की दोस्तों सबसे ज्यादा जो है साक्षरता दर है यूटी में, केंद्र शासित प्रदेश में। और सबसे कम किसकी है दोस्तों? दादरा नागर हवेली की। किसकी है? दादरा नागर हवेली की जो है सबसे कम है, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आपके लिए ये रहा। Who started the National Herald newspaper? National Herald जो समाचार पत्र है वो किसने प्रारंभ किया था? क्या ये मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा किया गया, जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा, इंदिरा गांधी या फिर राहुल गांधी जी के द्वारा किया गया? फटाफट से बता दीजिए। ठीक है सर, आपकी क्लास ठीक है। रूपल कह रहे हैं सर आपकी क्लास लेने से स्कोर इंप्रूव हुआ है, thank you so much Rupal ji. ये मेरी वजह से नहीं, ये आपके हार्ड वर्क की वजह से हुआ है इंप्रूव, क्योंकि आप मेहनत कर रहे हो, ठीक है। आप थोड़ा सा मेहनत करोगे डेफिनेटली इंप्रूव होगा, और इंप्रूव नहीं आप सिलेक्शन भी लोगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। यहाँ पे a bunch of old letter, Mayuri कह रहे हैं a bunch of old letter मतलब क्या? अच्छा जवाहरलाल नेहरू जी की किताब बता रहे हो आप, ओके ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा भाई? जवाहरलाल नेहरू जी करेक्ट आंसर हो जाएंगे, बिल्कुल सही बात बता रहे हैं। A bunch of old letter इन्हीं की किताब है। क्या है? A bunch of old letter, ये इनकी किताब है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों ने पढ़ा था दोस्तों ग्लिम्प्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री, क्या है? ग्लिम्प्स ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री जो है इनकी एक पुस्तक है, ठीक है। इसके अलावा डिस्कवरी ऑफ इंडिया, भारत एक खोज, इनकी किताब है डिस्कवरी ऑफ इंडिया, ठीक है। और इनकी किताब है letter from father to his daughter, letter from father to his daughter, ये भी इन्हीं की किताब है, ये याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बात। अच्छा दोस्तों, ये तो दोस्तों हेराल्ड न्यूज़पेपर जो था जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा शुरू किया गया। भारत का पहला न्यूज़पेपर कौन सा था? तो बंगाल गैजेट था। क्या? बंगाल गैजेट जो था ये भारत का पहला न्यूज़पेपर था जिसको 1780 में स्टार्ट किया गया था। ये आपके एग्जाम में पूछा गया था कि किस वर्ष में स्टार्ट किया गया था, SSC CGL में, ठीक है। और ये भी याद रखिएगा किसने किया था, जेम्स अगस्त हिकी ने। किसने किया था? जेम्स अगस्त हिकी ने किया था, ये याद रख लेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which geographical area is called the heart of the Roman empire? किस भौगोलिक क्षेत्र को जो है रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है? क्या ये मेडिटेरेनियन सी है, ब्लैक सी है, सहारा डेजर्ट है या फिर राइन एंड दनूबे वैली है? जल्दी से बताइए किसे कहा जाता है। और दोस्तों 340 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 350 के ऊपर लेके चलते हैं। राइन राइन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? मेडिटेरेनियन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? मेडिटेरेनियन सी करेक्ट होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर वन होना चाहिए, बहुत से लोग ने जल्दबाजी में गलत कर दिया है, ठीक है। रोमन, यहाँ पे दोस्तों heart of the Roman empire किसे कहा जाता है? मेडिटेरेनियन सी को कहा जाता है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, In the Mansabdari system rule of one by third and one by fourth was started by dash. Mansabdari व्यवस्था में एक तिहाई और एक चौथाई का नियम जो है किसने शुरू किया था? अकबर ने, जहांगीर ने, शाहजहां ने और औरंगजेब ने। अकबर अकबर कह रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे जितने लोग अकबर कह रहे हैं उनका यहाँ पे क्या होगा? गलत हो जाएगा, शाहजहां करेक्ट आंसर होगा। मनसबदारी सिस्टम को इंट्रोड्यूस जो है किया गया है अकबर के द्वारा, लेकिन यहाँ पे पूछ रहा है एक तिहाई और एक चौथाई जो है किसके द्वारा स्टार्ट किया गया था? तो ये शाहजहां के द्वारा किया गया था, इसमें गलती मत करिएगा, बहुत से लोग जल्दबाजी में गलती कर देते हैं। शाहजहां का बचपन का नाम क्या था? शाहजहां का बचपन का नाम था खुर्रम। क्या था? खुर्रम, ये याद रखिएगा। और दोस्तों अगर हम बात करें, इन्होंने ताजमहल बनवाया, क्या बनवाया? ताजमहल बनवाया। किसके लिए बनवाया? तो दोस्तों ये अपनी वाइफ मुमताज महल के लिए बनवाया। और मुमताज महल का दोस्तों रियल नेम तो मुमताज महल नहीं था, तो क्या नाम था मुमताज महल का? अर्जुमंद बानो बेगम। अर्जुमंद बानो बेगम जो था इनका रियल नेम था किसका? मुमताज महल का, ये याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। इसके अलावा लाल किला बनवाया, रेड फोर्ट बनवाया, ठीक है, मोती मस्जिद। लेकिन ध्यान से सुनिएगा, मोती मस्जिद ये जो है ये दोस्तों दिल्ली वाला नहीं है, दिल्ली वाला औरंगजेब ने बनवाया था। मोती मस्जिद जो है ये आगरा वाला है, कहाँ का? आगरा वाला, ठीक है। उसके अलावा जामा मस्जिद बनवाया, क्या बनवाया? जामा मस्जिद। और जामा मस्जिद के साथ साथ दोस्तों पिकॉक थ्रोन, पिकॉक थ्रोन जिसको हिंदी में कहते हैं मयूर सिंहासन, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। चले आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following is the Zaid crop? निम्नलिखित में से कौन सी जो है जायद की फसल है? क्या ये कॉटन है, कुकुम्बर है, कॉफी है या फिर मिलेट है? जल्दी से बताइए। यहां पे कुकुम्बर कुकुम्बर कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कुकुम्बर करेक्ट आंसर होगा। देखिए तीन प्रकार के आपको क्रॉप देखने को मिलते हैं, ठीक है, कौन कौन से? राबी क्रॉप, ठीक है, खरीफ क्रॉप, क्या खरीफ क्रॉप और जायद क्रॉप, ठीक है। राबी को कब लगाया जाता है? इसको अक्टूबर सॉरी अक्टूबर नवंबर में लगाते हैं, अप्रैल में कट कर लिया जाता है। इसको दोस्तों जून के समय में लगाया जाता है, अक्टूबर के समय में कट कर लिया जाता है। जायद को जो है मार्च में लगाते हैं और मई में कट कर लिया जाता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। रबी क्रॉप का एग्जाम्पल जो है ये वीट है, ठीक है। खरीफ क्रॉप का एग्जाम्पल जो है राइस है। जायद का तो आपने बता ही दिया, cucumber, watermelon, watermelon, musk melon मतलब तरबूज, खरबूज, काकड़ी, खीरा, ये सब किसके एग्जाम्पल है? जायद क्रॉप के, राइट। चले आगे, अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे। सर सीएचएसएल का नहीं कराएंगे क्लास। ऋषभ जी देखिए मैं रात को एक क्लास आपके लिए खुद ही लेकर आ रहा हूं 12 बजे से 1 बजे, ठीक है। आप ही लोगों की डिमांड पे था कि दोस्तों एक रात को क्लास की जाए, तो वहां पर हम लोग दोस्तों सारे ssc एग्जाम को कवर कर रहे हैं, तो उसमें आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। ssc और रेलवे दोनों के एग्जाम को हम लोग वहां पर कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है, तो आप उसमें भी जुड़ सकते हो। और बाकी दोस्तों SSC CGL वाला जो हम लोग क्लास कर रहे हैं इसमें भी आप जुड़ सकते हो, क्योंकि थोड़ा बहुत ही लेवल का डिफरेंस मिलेगा, बाकी क्वेश्चन तो कॉमन ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, अ, इसको लीव करते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये पैराग्राफ है, अभी तो टाइम नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन भी स्टेटमेंट है तो इसको आंसर कर लीजिए। Which of the following statement are true, ठीक है, आप लोगों से पूछ रहा है कि इनमें से दिए गए कथन में से कौन सा सही है, ठीक है, ये बताना है। Through a writ, a habeas corpus, the Supreme Court ordered that the arrested person should be presented before it. ठीक है, फिर उसके बाद कह रहा है through a writ of habeas corpus, the Supreme Court can order to set free arrested person if the ground of arrest are not lawful. ठीक है, कौन सा, only one, only two, both one and two, या फिर neither one not two. Both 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 कह रहे हैं, जितने लोग बोथ कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा दोस्तों। देखिए पांच तरह के रिट्स होते हैं, क्या होते हैं, पांच प्रकार के रिट्स होते हैं। रिट्स जो है ये कौन से आर्टिकल में मौजूद है, ये आर्टिकल 32, ठीक है। और आर्टिकल 32 को क्या कहा गया है, हार्ट एंड सोल कहा गया है। क्या कहा गया, हार्ट एंड सोल। किसके द्वारा कहा गया है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के द्वारा कहा गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये पांच रिट्स कौन कौन से हैं, तो पहला याद रख लीजिए हैबियस कॉर्पस है। क्या है दोस्तों, हैबियस कॉर्पस है। दूसरा जो है मैंडमस है, क्या है, मैंडमस है। तीसरा जो है वह है सर्शरी, क्या है, सर्शरी है। और चौथा जो है ये है प्रोहिबिशन, क्या है, प्रोहिबिशन है। और पांचवा जो है यह है कुओ वरंतो, क्या है, कुओ वरंतो। और दोस्तों अगर दोस्तों किसी ने दोस्तों सजा मतलब पूरी कर ली है, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी उसको कैद किया गया है, तो हैबियस कॉर्पस के तहत क्या करेगा सुप्रीम कोर्ट, बोलेगा कि दोस्तों उस प्रिजनर को हमारे सामने लेकर आओ, या फिर अगर उसने सजा दोस्तों पूरी कर ली है तो उसको यहाँ पे दोस्तों छोड़ने की बात करेगा, ठीक है। आगे बात करें, आ, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, यहां पे पूछा जा रहा है the Bengali new year is also known as, Bengali नववर्ष को डैश कहा जाता है, क्या कहते हैं, पोइला बैसाख, दौल पूर्णिमा, बिहू, मकर संक्रांति। आपके अभी एमटीएस में ऐसे ही सवाल पूछा गया था, क्या पूछा गया वो भी डिस्कस करते हैं अभी। यहाँ पे ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पोइला बैसाख करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। अभी देखिए आपके एग्जाम में क्या पूछा गया था, मेघालय का न्यू ईयर किसे कहते हैं, मेघालय का न्यू ईयर, सॉरी मेघालय का हार्वेस्ट फेस्टिवल, हार्वेस्ट फेस्टिवल किसे कहा जाता है ये पूछा गया था, तो यहां पर हो जाएगा वांगला फेस्टिवल। क्या हो जाएगा, वांगला फेस्टिवल। अगर आपसे कल पूछ ले कि आंध्र प्रदेश का न्यू ईयर क्या है, आंध्र प्रदेश का न्यू ईयर किसे कहते हैं? तो आपको याद रखेगा उगाड़ी फेस्टिवल को। किसको? उगादी फेस्टिवल को आंध्र प्रदेश का न्यू ईयर कहा जाता है। यहां पर मैं मेंशन कर देता हूं न्यू ईयर, ठीक है। अभी आपके एग्जाम में एमटीएस में पूछा गया था कि बैसाखी का त्योहार किस महीने में मनाया जाता है। बैसाखी का त्योहार किस महीने में मनाया जाता है? तो ये अप्रैल के मंथ में मनाया जाता है, तेरह चौदह अप्रैल को, ठीक है। ये याद रखिएगा, ये क्वेश्चन पूछा गया था। कहाँ पे मनाया जाता है? पंजाब और हरियाणा वाले एरिया में, ठीक है। बैसाखी का त्योहार, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है। आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे। दोस्तों 330 लोग लाइव हैं और लाइक सिर्फ 197, फटाफट से इसको भी 300 की तरफ लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, which part of the cell is called the power house of the cell? कोशिका के किस भाग को कोशिका का power house of the cell कहा जाता है? न्यूक्लियस, गोल्गी बॉडी, सेंट्रोसोम और माइटोकॉन्ड्रिया। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन। यहां पे माइट्रो माइट्रो तो करेक्ट आंसर हो जाएगा माइट्रो। अच्छा, किचन ऑफ द सेल किसे कहा जाता है? किचन ऑफ द सेल, ये भी हमने डिस्कस किया था। किचन ऑफ द सेल किसे कहते हैं? तो किचन ऑफ द सेल कहा जाता है प्लास्टिड को, और ये किसमें मिलता है? प्लांट सेल में देखने को मिलता है। फिर आपसे पूछा जाएगा बताइए सुसाइडल बैग किसे कहते हैं? तो सुसाइडल बैग जो है वो लाइसोसोम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है, ये याद रखिएगा। उसके बाद आपसे पूछेंगे प्रोटीन फैक्ट्री, प्रोटीन फैक्ट्री जो है किसे कहते हैं? तो प्रोटीन फैक्ट्री जो है राइबोसोम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? राइबोसोम को। चलें अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Qutb Shahi tomb tomb is located in. Qutb Shahi जो मकबरा है वो कहां पर स्थित है? क्या वो दिल्ली में है, राजस्थान में है, तेलंगाना में है या फिर मध्य प्रदेश में है? कहां पर है दोस्तों जल्दी से बताइए। कुतुब शाही टॉम्ब दिल्ली कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर? चलिए यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर जितने लोग कह रहे हैं ऑप्शन नंबर आपका तेलंगाना, तेलंगाना उनका करेक्ट आंसर होगा, दिल्ली नहीं होगा यहां पे करेक्ट आंसर, ये याद रखिएगा। कहां पर है? तेलंगाना में है। चले आगे की तरफ। हाँ जी, बहुत सारे लोगों ने जल्दबाजी में गलती कर दी है दिल्ली दिल्ली लिखकर, ठीक है। चले यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा तेलंगाना। अच्छा, तेलंगाना की अगर हम बात करें इसके सीएम कौन है? अभी प्रेजेंट में सीएम कौन है? के चंद्रशेखर राव हैं। कौन है? के चंद्रशेखर राव हैं, राइट, यही है ना। और दोस्तों यहाँ की अगर जो हम बात करें गवर्नर कौन है, तो तमिल साई, तमिलिसाई सौंदरराजन, तमिलिसाई सौंदरराजन जो है यहाँ की गवर्नर हैं, राज्यपाल हैं, ये आपको ध्यान रखना है। आपके एग्जाम में पूछा गया था SSC सीएचएसएल में कि इब्राहिम लोधी का मकबरा कहां पर है, इब्राहिम लोधी का मकबरा कहां पर है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो क्या आप मुझे बता पाएंगे दोस्तों? जल्दी जल्दी से बताइए, ये आपके एग्जाम में पूछा गया है। Very good S R Rahul, बहुत ही बढ़िया, अमित बहुत ही बढ़िया, Sim, Simna, okay Vishal very good. जितने लोग पानीपत पानीपत कह रहे हैं ना, उनका करेक्ट आंसर होगा पानीपत में है। कहां पर है दोस्तों? पानीपत में है। चले अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। In which of the following year was the Charter Act enacted by the British Parliament for the establishment of a law commission for the consolidation and the sorry codification of India's law. ठीक है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में ब्रिटिश संसद द्वारा भारतीय कानूनों में समेकन और संहिताकरण, ठीक है, के लिए एक विधि आयोग की स्थापना के लिए चार्टर अधिनियम बनाया गया था? 1898, 1927, 1833 और 1933 में। कब बनाया गया? 1833, 1833। तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? 1833। और 1833 का जो एक्ट था इसी को हम लोग क्या कहते हैं? सेंट हेलेना एक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Saint Helena act. ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि किसे सेंट हेलेना एक्ट कहा जाता है, तो क्या दोस्तों 1833 वाले एक्ट को ही सेंट हेलेना एक्ट कहते हैं क्या? ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Which Indian city is not in the list of selected UNESCO Global Network of Learning Cities in September 2022? ठीक है, कौन सा भारतीय शहर सितंबर 2022 में चयनित UNESCO Global Network of Learning Cities की सूची में नहीं है? कौन सा? नीलंबर, जयपुर, त्रिशूर और वारंगल। क्या होगा यहाँ पे? कुछ लोग कह रहे सर सी होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ए होना चाहिए। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जयपुर जो है करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, जयपुर जो है ये नहीं है दोस्तों नेटवर्क लर्निंग सिटीज में, ये याद रखेगा। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, with which game is the deuce associated? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। ड्यूस शब्द जो है वो किस खेल से संबंधित है? चेस, क्रिकेट से, बास्केटबॉल, बैडमिंटन, क्रिकेट और टेनिस, टेनिस और बैडमिंटन। दोस्तों ड्यूस जो होती है ना वो होती है गेंद। ठीक है, और ये गेंद जो है दोस्तों किसमें खेली जाती है, किसमें इस्तेमाल? तो ये करेक्ट आंसर आप क्या हो जाएगा दोस्तों? Tennis and badminton correct answer हो जाएगा। ठीक है, गेंद जैसी होती है, ये याद रखिएगा। चले आगे की तरफ। ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है दोस्तों, यहां पूछा जा रहा है national national planning committee was set up by dash. राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? जवाहरलाल नेहरू, ए दलाल, सुभाष चंद्र बोस और लाल बहादुर शास्त्री। जल्दी से बताइए यहाँ पे। ठीक है, कह रहे सर होना चाहिए जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू करेक्ट आंसर हो जाएंगे दोस्तों सुभाष चंद्र बोस, याद रखिएगा। ठीक है, सेटअप किसके द्वारा की गई थी ये आपसे पूछा गया है। वहां पे ये नहीं पूछा गया कि अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी। अध्यक्षता जो है दोस्तों चेयरमैन जो थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, आगे बात करें, ठीक है आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, infertility is caused by dash deficiency. बांझपन जो होता है वो डैश की कमी के कारण होता है। ये क्वेश्चन आपके ssc का है। ठीक है, सभी लोग बताइए, vitamin A, vitamin E, vitamin D और विटामिन बी ट्वेल्व।
यहाँ पे ई ई कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा? विटामिन ई करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखिएगा। अच्छा, आप लोगों से एग्जाम में पूछा गया था एनीमिया, एनीमिया जो है ये किसकी कमी से होता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो आप बताएंगे दोस्तों किस विटामिन की कमी से होता है, ये होमवर्क लिख लीजिएगा, होमवर्क में सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। अगले सवाल बढ़े, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। What is the maximum amount of loan permissible under the Shishu scheme of the Pradhan Mantri Mudra Yojana, ठीक है। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शिशु योजना के तहत जो है अनुमेय ऋण की अधिकतम राशि कितनी है? दो लाख, पांच लाख, एक लाख या फिर पचास हजार? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर पांच लाख होना चाहिए, ओके। कुछ लोग कह रहे सर पचास हजार, बाकी लोग क्या कहते हैं? तो यहां पे जितने लोग दोस्तों पचास हजार पचास हजार कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर हो जाएगा पचास हजार। क्यों? क्योंकि देखिए तीन पार्ट में ये बटा हुआ है, तीन कैटेगरी में। कौन कौन सा? पहला आता है शिशु कैटेगरी, कौन सा आता है? शिशु कैटेगरी जो आपसे पूछा गया था। दूसरा होता है कि, आ, किशोर, ठीक है, किशोर है ना, तरुण, सॉरी दूसरा तरुण है और फिर तीसरा किशोर है। तो याद रखिएगा इसमें कैसा है, पचास हजार, ठीक है, पांच लाख और फिर उसका दस लाख, ये याद रखिएगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, उल्टा लिख दिया क्या मैंने, जस्ट अ मिनट, ठीक है, जस्ट अ मिनट, यहां पे इसको रब कर देते हैं। याद रखिएगा तीन कैटेगरी है, पहली जो है ये शिशु कैटेगरी है जिसमें आप पचास हजार तक का अमाउंट ले सकते हैं लोन, ठीक है। दूसरा जो है किशोर है, क्या है, किशोर है, उसमें आप पांच लाख तक का अमाउंट ले सकते हैं लोन, ठीक है। और तीसरा जो है यह है तरुण, और तरुण में आप लोग दस लाख तक का जो है लोन ले सकते हैं, ये याद रखिएगा। और ये अभी न्यूज में भी था, ठीक है, कि मुद्रा योजना के तहत जो है दोस्तों लगभग अड़सठ प्रतिशत जो है यहाँ पर महिलाओं ने जो है दोस्तों लिया है लोन, और दोस्तों और दूसरे जो है entrepreneur S C S T O B C category के लगभग तेईस जो है लोन लिया है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, स्टार्टअप वगैरह जो है अड़सठ प्रतिशत लोगों ने लिया है। आगे बात करें, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा दोस्तों, यहां पे पूछा जा रहा है Thalekunnil Basheer passed away in March 2022, ठीक है, he was related to which of the following field. थेलु दोस्तों थेलेकुनील बशीर को जो है मार्च 2022 में निधन हो गया है, हो गया था। वह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित थे? एक्टिंग, पॉलिटि, पॉलिटिक्स या फिर मेडिसिन या फिर मोटर रेसिंग, किससे संबंधित थे? यहां पे एक्टिंग कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग पॉलिटिशियन कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएंगे दोस्तों, पॉलिटिशियन थे, ये आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the economic survey of India is presented by the dash. Bharat का आर्थिक सर्वेक्षण जो है किसके द्वारा प्रस्तुत किया जाता है? क्या ये फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा, चेयरमैन ऑफ नीति आयोग, या फिर चेयरमैन, डिप्यूटी चेयरमैन, या फिर नीति आयोग, या फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पे चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर के द्वारा, किसके द्वारा पेश किया जाता है? तो यहाँ पे कह रहे सर फाइनेंस मिनिस्टर होना चाहिए, बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग फाइनेंस मिनिस्टर फाइनेंस मिनिस्टर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे की तरफ, बहुत ही बढ़िया।
यहाँ पे हो जाएगा फाइनेंस मिनिस्टर। अच्छा, पहली बार जो है इकोनॉमिक सर्वे कब हुआ था? 1950-51 में हुआ था, 1950 से, अ, 1950, 1951 में हुआ था। ये आपको ध्यान रखना, अगर पूछा जाएगा कि पहला इकोनॉमिक सर्वे कब हुआ था तो वो हुआ था 1950 और 51 में, ठीक है। चलें आगे की तरफ, ठीक है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। यहां पर आपको दोस्तों असर्शन और रीजनिंग के फॉर्म में दिया है, ठीक है। Given are two statement, one is labelled as assertion, दूसरा जो है वो रीजनिंग है, ठीक है। असर्शन की अगर हम बात करें, तीस्ता रिवर जो है was earlier a tributary of Ganga, now it is a tributary of Brahmaputra, ठीक है। बड़ा अटपटा सा क्वेश्चन, लेकिन बहुत सिंपल से आंसर आ जाएगा, ठीक है। River capturing is a major feature of the Himalayan river, कौन सा इनमें से करेक्ट है? Both A and R true and R is correct explanation. Both A and R are true but R is not correct explanation. A is true but R is false, A is false but R is true. Both correct है बोल रहे हैं क्या? तो यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका both A and R true and R is correct explanation of A, ये याद रखेगा, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर ये रहा। Which anniversary of Kargil Vijay Diwas was celebrated across the country on 26 July 2022? 26 जुलाई 2022 को कारगिल विजय दिवस की कौन सी वर्षगांठ पूरे देश में मनाई गई थी? 16, 18, 20 और 23, जल्दी से बताइए। 23 23 कह रहे हैं यहाँ पे, और दोस्तों 360 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। तो 23 23 जितने लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, who among the following is the current attorney general of India, ठीक है। निम्नलिखित में से दोस्तों कौन जो है वर्तमान में महान्यायाधीश है? के के वेणुगोपाल, आर वेंकटरमानी, मुकुल रोहतागी और एस सुब्रमण्यम। कौन है? बी ऑप्शन, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन आर वेंकटरमानी का। दोस्तों अटॉर्नी जनरल जो है ये कौन से आर्टिकल में मौजूद होते हैं? आर्टिकल 76 में, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने क्या किए मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर SSC CGL, और ये डेली क्लास हो रही है, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे क्लास होती है, तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो दोपहर को 2 से 3 बजे, और ssc रेलवे एग्जाम के लिए आप मेरे साथ रात को 12 से 1 बजे भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों पीडीएफ कहां पे मिलेगी आपको? टेलीग्राम पे, टेलीग्राम पे जुड़ जाइए। कैसे जुड़ेंगे आप? At the rate Gaurav sir testbook आपको सर्च करना है, वहां पे एक पब्लिक ग्रुप मिलेगा जहां पे यूट्यूब सेशंस के अपडेट, डिस्कशन, क्विजेस वगैरह होते हैं। क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको दोस्तों लिंक दे देता हूँ, ठीक है, लाइव चैट पे, जिससे आप लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। ये लिंक में दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी और मिल जाएगी आपको कमेंट बॉक्स में भी। किस तरीके से दोस्तों यहाँ पर पूछ रहे थे कोर्स अवेल करना है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ फटाफट से। सिंपली आपको क्या करना है, चले जाना है यूट्यूब पे। कहाँ पे? यूट्यूब पे। यूट्यूब पे जाने के बाद आप चले जाएंगे super coaching SSC railway by testbook channel पे। उस पे जाने के बाद आप देखिए जैसे ही स्क्रॉल डाउन करोगे आपके देखिए सामने डेली करंट अफेयर डेली होती है क्लास, आप मेरे साथ जुड़ सकते हो सुबह 6 से 7 बजे, ठीक है।
और आपके लिए SSC CGL की देखिए पूरी लिंक मिल जाएगी, जहां पर मैं SSC CGL GK by Gaurav sir है, तो इस पर आप जाके देख सकते हैं। सीएचएसएल की दोस्तों प्लेलिस्ट है, यहाँ पे एमटीएस की क्लास की पूरी प्लेलिस्ट है, तो आप इसको भी जाके चेक कर सकते हैं। और देखिए लाइव क्लास में चलेंगे। लाइव क्लास में जाने के बाद सबसे पहले तो जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक और शेयर कर देंगे जल्दी जल्दी से, ठीक है। और जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन को ओपन करोगे, आप देखिए आपके सामने लिंक मिल जाएगी join super coaching SSC and railway, ठीक है। इसको बस क्लिक करेंगे, इसको जैसे क्लिक करेंगे आपके सामने एक दोस्तों न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। देखिए सुपर कोचिंग ऊपर लिखा है, सुपर कोचिंग क्लिक कर दीजिए। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, engineering, state, AE JE, teaching exam, ठीक है, आप ssc की कर रहे हो, ssc की करते ही देखिए सारे कोर्सेज जो है ssc के यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। अगर आप सारे ssc एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, सीजीएल की तैयारी कर रहे हो, तो आपके लिए बेस्ट कोर्स है, इसको आप क्लिक करिए, ठीक है। आपके सामने देखिए यहाँ पर एक न्यू पेज ओपन होगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, अप्लाई कूपन कोड करना है। कूपन कोड क्या है, Gaurav M, G A U R A V M. जैसे ही आप अप्लाई करोगे आप देखोगे दोस्तों जो आपका 699 का था वो आपको 599 का हो जाएगा और आप यहाँ पे तैयारी कर पाओगे, ठीक है। तो चलिए दोस्तों ये था पूरा प्रोसेस और पूरी क्लास। तो इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, होमवर्क ज़रूर कर लीजिएगा जो होमवर्क दिए गए थे, सो that आपका प्रैक्टिस और रिवीजन चलता रहे। तो मिलेंगे दोस्तों एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए आप क्या करेंगे, अपना ख्याल रखेंगे, अपनों का ख्याल रखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। और जुड़ना मत भूलिएगा रात को 12 से 1 बजे, जहां पर हम लोग करेंगे gk gs के ताबड़तोड़ सवाल। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।